Welcome to agriculture Mamata channel दोस्तों, आप सबका स्वागत है। और आज मैं लेकर के आई हूँ जो वीडियो, बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है, अंत तक देखिएगा और देखिएगा किस तरह से organic fertilizer बनके हमारे जो डस्टबिन में चला जाता था वेस्ट, उससे तैयार हो गया है organic fertilizer. तो ये हमने ले लिया है कुछ जो हमारे तरबूज हम खा रहे हैं अभी के सीज़न में, तो उसके छिलके हैं जो हमने ले लिया है और इससे अब हम लोग बनाएंगे fertilizer. इसको तरबूज के छिलकों को आप अच्छी तरह से पहचान लें, देखिए, और इसको छोटे-छोटे टुकड़ों में काट करके इसमें जो भी फर्टिल-, जो भी चीज़ें मौजूद हैं, जो भी मिनरल्स vitamins मौजूद हैं, उसको किस तरह से हम हार्नेस करेंगे उसके बारे में बता रहे हैं। तो ये छोटे-छोटे टुकड़ों में हमने काट लिया है तरबूज के छिलके को। और अब हम एक लीटर पानी लेकर के एक जार में, ऑलमोस्ट एक लीटर है, और ये जितने छिलके हैं इसको हम इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे और डाल करके इसके बाद ढक्कन से इसको बंद कर देंगे। ठीक है दोस्तों, ये देखिए, ये ढक्कन से बंद कर दिया। और अब हम इसको अड़तालीस घंटे, मतलब कि दो दिनों के लिए जिस तरह से है उस तरह से ही किसी कोने में रख के छोड़ देंगे। और अब दिखाती हूँ मैं आपको इसका रिज़ल्ट। ये देखिए दोस्तों, दो दिन के बाद ये इस तरह से बन के तैयार हो गया है। ढक्कन खोलने पे इसका जो कुछ मटमैला सा रंग हो गया है, वाटर जो है उसका कलर थोड़ा चेंज हो गया है, आप देख सकते हैं। और जो पपीते, सॉरी, जो तरबूज के जो छिलके हैं वो किस तरह से कलर चेंज कर दिए हैं। और इन्होंने दे दिया है इस पानी में vitamins, जो कि हमारे पौधों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, होने वाला है। तो इसमें विटामिन ए और सी, विटामिन बी सिक्स मौजूद है, potassium, zinc, amino acids, minerals, phosphorus, nitrogen, magnesium, ये सारी चीज़ें मौजूद हैं। ठीक है दोस्तों, तो इस सब को हम जो भी सब्जियां हैं हमारी, जो पौधे हैं, किसी में भी डाल सकते हैं। फूल के पौधे हैं उन पे डाल सकते हैं, स्प्रे कर सकते हैं, आप सॉइल में अप्लाई कर सकते हैं।
और इसको अप्लाई करेंगे कैसे वो मैं आपको अब दिखलाती हूँ। कोई दिक्कत होने से आप आकर के comment सेक्शन में बताइए और किस तरह से आपने बनाया ये भी बताइएगा, organic fertilizer किस तरह से बनाया है और कैसे उसको इस्तेमाल किया है, क्या फ़ायदे हुए हैं, comment सेक्शन में आप आके लिख सकते हैं। चलिए दोस्तों, तो अब इसको छान लेते हैं। जो fertilizer हमने तैयार किया है ऑर्गेनिकली, कुछ भी नहीं डाला हुआ है, बहुत ही बढ़िया fertilizer बन के तैयार हो गया है। और ये छनने के बाद दोस्तों एक कप हमने इसमें ले लिया है, एक दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर रहे हैं और डाइल्यूशन रखेंगे वन इस टू टू का, मतलब कि एक कप ये fertilizer हम ले रहे हैं जो ऑर्गेनिकली अभी तैयार किया है और दो कप उसमें हम पानी ऐड करेंगे। उसके बाद स्प्रेयर में भर करके हम स्प्रे कर देंगे इसको पौधों पे। पौधों पे स्प्रे करने से जितने भी vitamins, मिनरल्स मैंने आपको बताए वो सारे हमारे प्लांट्स को अवेलेबल हो जाएंगे। तो दो कप पानी डाल दिया। अगर आपको बहुत डेलिकेट पौधे हैं तो आप ऐसा भी कर सकते हैं कि इसमें डाइल्यूशन को वन इस टू फोर कर दीजिए और उसके बाद अप्लाई करिए। स्प्रेयर में भर करके इसको आप अच्छी तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं और अपने पौधों को हरा भरा और जितने भी न्यूट्रिएंट्स इसमें अवेलेबल है उसको प्रोवाइड कर सकते हैं। तो ये पौधे देखिए दोस्तों, ये इस पौधे दिखलाए जा रहे हैं, इस पे आप स्प्रे कर सकते हैं। किसी भी तरह के फूल फल सारे इसको लेने के लिए रेडी रहेंगे। ठीक है दोस्तों, और ये हरियाली जो है बनाए रखने के लिए हम लोग कितनी जद्दोजहद करते हैं, कितनी मेहनत करते हैं और ये कितना आसानी से देखिए organic fertilizer बन के तैयार हो गया। कोई भी इसमें ऐसी चीज़ नहीं है जो हमारे पौधों को नुकसान करे। और अगर आपको कोई भी इशू आती है, दिक्कत होती है, तो आप comment सेक्शन में बता सकते हैं। AGRICULTURE MAMATA channel के साथ बने रहिए दोस्तों और इसी तरह से अपना प्यार बनाए रखिए। अगर आपने subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ subscribe कर लीजिएगा और please hit the bell icon so that की नोटिफिकेशंस आपको मिल जाए। तो अब स्प्रेयर में इसको भर लिया गया है जो लिक्विड हमने डाइल्यूट करके तैयार किया है और अब इसको स्प्रे कर देंगे। ठीक है दोस्तों, तो चलती हूँ, मिलूँगी और इसी तरह की अच्छी वीडियोस के साथ और इंफॉर्मेशंस प्रोवाइड करने के लिए मैं हमेशा तत्पर रहती हूँ और मैं देखती हूँ कि आप लोग भी बहुत हौसला अफजाई करते हैं, लोगों को, पौधों का इतना ध्यान रखते हैं और पौधों को ध्यान रखने के लिए आप वीडियोस वॉच करते हैं, बहुत अच्छा लगता है। AGRICULTURE MAMATA channel के साथ इसी तरह से प्यार बनाए रखिए दोस्तों। तो चलिए मिलती हूँ और किसी अच्छे वीडियो के साथ। Thank you friends. AGRICULTURE MAMATA साइनिंग ऑफ फ्रेंड्स, और आप सब प्यारे दोस्तों को बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you, thank you very much.